Hello students, welcome to Magnet Brains. जैसे कि हम अपना पाठ पढ़ रहे थे Torch Bechne Vale, तो किस तरीके से हरिशंकर परसाई जी ने उन व्यक्तियों के ऊपर व्यंग किया है जो अंधविश्वास में बहुत ही ज़्यादा बिलीव करते हैं कि इस तरीके से लोग जो साधु महात्मा बन जाते हैं उनके बहकावे में बड़ी जल्दी आ जाते हैं। तो ऐसे ही लोगों को समझाने के लिए इस पाठ के सामने, पाठ को हमारे सामने रखा हरिशंकर परसाई ने कि एक Torch Bechne Vale से एक साधु महात्मा जो है किस तरीके से सिमिलर है, और दूसरा वो Torch Bechne वाला व्यक्ति भी साधु महात्मा बन जाता है सिर्फ पैसे के ज़्यादा कमाने के लिए। तो ये चैप्टर हमको बहुत कुछ सिखा रहा है कि ऐसे लोगों से आप सावधान रहिए। तो अब देखते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। तो पहला जो प्रश्न आ रहा है हमारे पास, लेखक ने Torch बेचने वाली कंपनी का नाम सूरज छाप ही क्यों रखा? लेखक ने ऐसा क्यों रखा, हमें पहली चीज ये बतानी है। सूरज, सूरज हमें क्या देता है? रोशनी देता है। तो सबसे ज्यादा रोशनी तो सूरज में ही होती है, उसी से पूरा ब्रह्मांड जो है वो प्रकाशमान होता है, हमारे, हमारे सौरमंडल पूरा प्रकाशमान होता है। तो यही कारण है कि अंधेरे को सबसे पहले सूरज ही हटाते हैं और सबसे ज्यादा प्रकाश वही देते हैं, इसीलिए ऐसा नाम रखा। लेखक ने Torch बेचने वाली कंपनी का नाम सूरज छाप ही रखा क्योंकि जिस तरह सूरज रात के अंधेरे के बाद दिन में प्रकाश फैलाता है और किसी को डर नहीं लगता, उसी प्रकार सूरज छाप टॉर्च रात के अंधेरे में सूरज का काम करेगी। सूरज छाप टॉर्च रात के अंधेरे में सूरज की रोशनी का प्रतीक है, यानी कि जब जो प्रकाश पूरे ब्रह्मांड को प्रकाशित कर रहा है उस जैसी रोशनी हमारे टॉर्च में है। और जैसे रात का अंधेरा हटा देती है, उसी तरह रात में जो है ये सूरज छाप टॉप जो है टॉर्च आपको अंधेरे से बचा लेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच साल बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात किन परिस्थितियों में और कहाँ होती है? परिस्थिति क्या थी? वो भव्य मंच लगा था, वहां पे एक भव्य पुरुष रेशमी वस्त्र पहने प्रवचन दे रहे थे। तो वहां पर ऐसे एक जगह पर इन दोनों ही मित्रों की जो है भेंट होती है। ये परिस्थितियां क्या थी भाई, एक Torch बेचने वाला था और एक महात्मा बन चुका था। पांच साल पहले दोनों दोस्त बेरोजगार थे। पांच साल बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात एक प्रवचन स्थल पर होती है, लेकिन परिस्थितियां पहले की तरह नहीं थी। पहले दोनों बेरोजगार थे, अब वो परिस्थितियां नहीं थी। उनमें से एक Torch बेचने वाला तथा दूसरा उपदेश देने वाला बन गया था। तो दोनों ने बताया प्रवचन स्थल पे हुआ था, आप उसको चाहे तो और ज्यादा बता सकते हैं। प्रवचन स्थल में जहां पर एक बहुत बड़ा मंच लगा हुआ था, एक साधु महात्मा रेशमी वस्त्र पहन के प्रवचन दे रहे थे। और अब स्थितियां दोनों की एक जैसी नहीं, मतलब पहले जैसी नहीं थी। एक Torch बेच रहा था और एक जो है प्रवचन देने वाला एक महापुरुष बन चुका था।
तीसरा क्वेश्चन है, पहला दोस्त मंच पर किस रूप में था और वह किस अंधेरे को दूर करने के लिए Torch बेच रहा था? पहला देखिए, पहला दोस्त मंच पर किस रूप में था, मंच पर किस रूप में था और वह अंधेरे को दूर करने के लिए Torch बेच रहा था। कैसे बेच रहा था? वहां पे प्रवचन देने के, के जरिए Torch बेचने की कोशिश कर रहा था। पहला दोस्त मंच पर संत की वेशभूषा में था, वेशभूषा में सुंदर रेशमी वस्त्रों से सज धज कर बैठा था। वह गुरु गंभीर वाणी में प्रवचन दे रहा था और लोग, लोग उसके उपदेशों को ध्यान से सुन रहे थे। वह आत्मा के अंधेरे को दूर करने के लिए Torch बेच रहा था। उसने क्या बताया था? आत्मा में जो अंधेरा है उसको दूर करने के लिए वो प्रवचनों नामक नामक एक Torch बेच रहा था। उसके अनुसार सारा संसार अज्ञान रूपी अंधकार से घिरा हुआ है। मनुष्य की अंतरात्मा भय और पीड़ा से त्रस्त है। वह कह रहा है कि अंधेरे से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आत्मा के अंधेरे को अंतरात्मा के प्रकाश द्वारा ही दूर किया जा सकता है। यानी जो आत्मा का अंधेरा है उसे कैसे दूर किया जा सकता है? अंतर अंतरात्मा के प्रकाश के द्वारा। यानी कि हम जब तक अपनी आत्मा में प्रकाश नहीं फैलाएंगे तब तक वो अंधेरा दूर नहीं हो पाएगा। तो ये था, क्या बोल रहा था, कैसे उपदेश दे रहा था, वो हो गया, और कि मंच पे वो किस स्थिति में बैठा हुआ था ये भी हमने बता दिया। फोर्थ क्वेश्चन है, भव्य पुरुष ने कहा जहां अंधकार है वहां प्रकाश है, इसका क्या तात्पर्य है? जैसा कि हमने चैप्टर में आपको बताया था कि प्रकाश की मूल्यता हम तभी समझते हैं जब अंधकार होता है। जैसे ही अंधकार हो जाता है तो हम डर जाते हैं और एकदम से प्रकाश जहां पर भी हमें मिले हम उसकी तरफ भागते हैं। अर्थात अब घर में एकदम से लाइट चली जाए तो क्या होता है, हम एकदम से किसकी तरफ भागते हैं? जहाँ तो सबसे पहले हमें अपने हाथ में मोबाइल होगा, जहाँ का भी अगर हाथ में है तो हम उसकी Torch ऑन कर देते हैं, नहीं है हमारे हाथ में तो जहाँ हमारा मोबाइल रखा है वहाँ भागते हैं। सपोज, और जैसे जो लोगों को Torch मोबाइल की आदत नहीं है तो वो लोग Torch की तरफ भागते हैं जहाँ लाइट मिल जाए उनको। तो प्रकाश का जो भी जरिया है हम उसकी तरफ सबसे पहले भागते हैं। तो वही उन्होंने बोला जहां अंधकार है, क्या दिया, जहां अंधकार है वहां प्रकाश है। यानी कि जहां सबसे ज्यादा अंधेरा होगा वहीं प्रकाश की जरूरत होती है। तो क्या दिया, भव्य पुरुष ने अपने प्रवचन में कहा जहां अंधकार है वहीं प्रकाश है। जैसे हर रात के बाद सुबह आती है उसी प्रकार अंधकार के साथ साथ प्रकाश भी होता है। यानी जहां अंधकार होता है वहीं प्रकाश होगा। वरना अगर प्रकाश रहेगा तो फिर आप मुझे ही बताइए कि अंधकार, अंधकार अंधेरा जहां पर है, जब वो अंधेरा अंधेरा रहेगा तब तक तो प्रकाश नहीं है, लेकिन जैसे ही अंधेरा हो उसके साथ ही लगा लगा प्रकाश रहता है। तो वही चीज है, अंधकार के साथ में प्रकाश रहता है। मनुष्य को अंधेरे से नहीं डरना चाहिए। आत्मा में ही अज्ञान के अंधेरे के साथ ज्ञान को रोशनी और ज्ञान की रोशनी के साथ अज्ञान का अंधेरा होता है। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन जो इन्होंने बताई, अज्ञान के अंधेरे के साथ ज्ञान की रोशनी, यानी कि जहां हमारा पास अज्ञानता है, जब तो उसको ज्ञान ही दूर कर सकता है। यानी कि जो व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं है, अनपढ़ है, वो जब पढ़ लिख जाएगा तभी तो सब चीज़ें सीखेगा। वही चीज़ है, जिसके पास ज्ञान नहीं है, अज्ञान है, उसको उसकी अज्ञानता कैसे दूर होगी? ज्ञान से दूर होगी। और ज्ञान की रोशनी के साथ अंधकार का अंधेरा है। अब क्या दिया, जहाँ पर ज्ञान की रोशनी है, जहाँ हमको ज्ञान की रोशनी मिल चुकी है और जब बहुत ज़्यादा होती है तो वहीं पे हम सबसे ज़्यादा जब हम समझने लगते हैं कि हमने सब कुछ कर लिया, सब कुछ पा लिया, तो उसी जगह हम मूर्खता का शुरू करते हैं। तो वही होती है, ज्ञान की रोशनी के साथ ही अज्ञान का अंधेरा भी हमारे पास में आ जाता है। मनुष्य के अंदर की बुराइयों में अच्छाई दबी रहती है, जिसे जगाने की ज़रूरत होती है। उसके लिए अपने अंदर की ज्ञान की रोशनी को ढूंढना पड़ता है। इस प्रकार भव्य मनुष्य ने सच ही कहा है, जहां अंधकार है वहीं प्रकाश है। यानी कि जहां हमारे पास कुछ नहीं है वहीं पर हम खोजें तो हमें सब कुछ प्राप्त होगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, भीतर के अंधेरे की Torch Bechne और सूरज छाप Torch Bechne के धंधे में क्या अंतर है, विस्तार से लिखिए। अब क्या है, ये चीज आप अपने आप भी कर सकते हैं। सूरज छाप Torch एक तो व्यक्ति जो बेच रहा था वो वो लिटरली Torch बेच रहा था अंधेरे को दूर करने के लिए, और दूसरा क्या कर रहा था, अपने प्रवचनों द्वारा अपने अंदर के अंधकार को दूर करने की बात कर रहा था। तो इन दोनों को तर्क सहित आपको अलग-अलग करना है, दोनों को विस्तार पूर्वक लिखेंगे हम। भीतर के अंधेरे की Torch बेचना अर्थात यह आत्मा के अंदर बसे अंधेरे को दूर करने से संबंधित है, यानी कि आत्मा के अंदर जो अंधेरा है उसको दूर करने। जहां एक तरफ पहला दोस्त अपनी वाणी से लोगों को जागृत करने का काम करता था, वह अपने प्रवचन से लोगों के अंदर ज्ञान का प्रकाश जलाना चाहता था। उसका काम लोगों को अज्ञान के अंधेरे से दूर कर ज्ञान के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करना। इस प्रकार सिद्ध पुरुष ही आत्मा के अज्ञान रूपी अंधेरे को दूर कर सकता था। यानी कि मैं ज्ञानी हूँ, मुझे सब कुछ आता है, सब में पता है, मुझे ईश्वर की ज़्यादा ज्ञान है, तो आप जिनके भी अंदर अंधकार है, जो भी परेशान है, मेरे पास आइए, मैं अपने प्रवचनों द्वारा उनके अंदर के अंधकार को दूर करूंगा। फिर है वहीं दूसरी ओर दूसरा दोस्त रात के अंधेरे में से बचने के लिए सूरज छाप Torch बेचता था। तो दूसरा क्या करता था, अंधकार से लिटरली जो अंधेरा होता है उससे बचने के लिए Torch को बेचता था। वह लोगों के अंदर रात का भय उत्पन्न करता था ताकि वे डरकर Torch खरीदें। यह Torch बाहर के अंधेरे को दूर करता है। रात के अंधेरे में मनुष्य को अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसे Torch का प्रकाश ही दूर कर सकता है। तो जो भी जो भी अंधे जो बहुत परेशानियां होती है अंधकार में, उन सभी से हम Torch लगा लेंगे तो हमें सारी चीज़ें परेशानियां देखने लगेंगी।
इस प्रकार वह लोगों को काली अंधेरी रात का डर दिखाकर सूरज छाप टॉर्च बेच रहा था। और दूसरा मित्र क्या कर रहा था, अंधेरी रात में जो अंधकार होता है उससे डरा के वो टॉर्च बेच रहा था। दोनों की टॉर्च बेचने के धंधे में बहुत अंतर है। एक आत्मा के अंधेरे को दूर करने का तथा दूसरा रात के अंधेरे को दूर करने से संबंधित है। तो दोनों के ही तरीके अलग अलग थे, मगर काम वही कर रहे थे, अंधकार दूर करना। एक सही में अंधकार दूर कर रहा था रात का और एक आत्मा के अंधकार को दूर करने की बात कर रहा था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यह उखड़ेगा नहीं। इस कथन में मनुष्य की किस प्रवृत्ति की ओर संकेत और क्यों है? अब इन्होंने क्या बोला, सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यानी कि मनुष्य की प्रवृत्ति है खोजी प्रवृत्ति, और खोजी प्रवृत्ति के लिए प्रश्न का होना बहुत जरूरी होता है। यानी कि हम जब तक प्रश्न अपने अंदर नहीं रखेंगे तब तक हम किसी चीज को ढूंढ नहीं पाएंगे। तो यही चीज उन्होंने दी है। क्या दिया है, दोनों मित्रों ने पैसे कमाने के लिए कई तरीके ढूंढने की कोशिश की। दोनों के मन में यही प्रश्न आता कि पैसे कैसे पैदा करें। तो प्रश्न, सबसे पहला प्रश्न तो यही उठाना कि प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न आया कि हम पैसे कैसे पैदा करें, लेकिन इसका हल निकालना आसान नहीं था, मतलब इनको आंसर नहीं मिल रहा था। बहुत कोशिश करने पे भी जब जवाब नहीं मिला तो उनमें से एक ने कहा कि सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यह उखड़ेंगे नहीं। यह कथन मनुष्य की उस प्रवृत्ति की ओर संकेत है कि किसी भी सवाल का जवाब ना मिलने पर मनुष्य उस सवाल को टाल देना ही उचित समझता है। यानी कि सवाल हमारे पास बहुत होते हैं, जब जवाब ना मिले तो बातों को टाल दो, ये प्रवृत्ति होती है बहुत से लोगों में। तो वही चीज है कि उन्होंने टाल दिया। ऐसा इसलिए क्योंकि किसी अनसुलझे सवाल में दिमाग लगाकर समय गंवाना व्यर्थ है। कोई ऐसा सवाल जिसको हम सुलझा नहीं पा रहे तो उसको टाल दो, उसके लिए समय बर्बाद करना सही नहीं है। तो इसीलिए ये चीज बोला उन्होंने। दूसरा है, व्यंग विधा में भाषा सबसे धारदार है। परसाई जी की इस रचना के आधार बनाकर इस कथन के पक्ष में अपने विचार प्रकट कीजिए। तो क्या है, व्यंग विधा में भाषा सबसे धारदार होती है, यानी कि लोग इसको पढ़ते और समझते बहुत जल्दी है। अगर हम किसी भी सीरियस कहानी या कोई भी ए, कहानी लिखते हैं जिसमें हम सारी फीलिंग्स डालें, करुणा भी डालें, हंसी भी डालें, सब डालें, तो लोग बहुत जल्दी उसको ज़्यादा पढ़ेंगे नहीं। लेकिन जो भाषा व्यंग होती है, व्यंग की जो भाषा होती है वो सबसे धारदार है, लोगों के मन में बहुत जल्दी वो असर करती है। ये चीज़ होती है क्योंकि यहाँ पर आपका ही मजाक एक तरह, आप उसको अपनी जगह रखना लगने कैरेक्टर को अपनी अपने आप को वहां रख देंगे तो उससे क्या होगा, वो हम पे ज्यादा जल्दी असर करने लगती है। तो क्या कैसे लिखेंगे, Torch Bechne Vale हरिशंकर परसाई की व्यंग रचना। इस पाठ में लेखक ने समाज में फैले अंधविश्वास तथा पाखंडी साधुओं द्वारा, साधु संतों द्वारा रचे गए ढोंग से बचकर रहने का संदेश दिया है।
तो यहाँ पर उन्होंने ये चीज बताई है कि आपको ऐसे लोगों से बच के रहना है। ऐसे लोग भोली भाली जनता को अंधेरे का डर दिखाकर पैसे कमाते हैं। हमें ऐसे अंधविश्वास और पाखंड से बचना चाहिए। लेखक ने इस व्यंग रचना के माध्यम से ये समझने, समझाने की कोशिश की है कि धर्म और अध्यात्म के नाम पर पैसे ठगने वाले लोगों के चंगुल में हमें नहीं फंसना चाहिए। इस प्रकार व्यंग विधा के माध्यम से भाषा प्रभावशाली हो गई तथा लोगों के मन में इसका अधिक प्रभाव पड़ता है। तो उन्होंने जो ये व्यंग किया तो उसके साथ हमें छिता संदेश क्या दिया कि हमें जो बनावटी साधु संत होते हैं ना, उनसे हमें बचना है। तो ये क्या हुआ, अब उन्होंने व्यंग की भाषा इस्तेमाल करी, तो ये व्यंग की भाषा में लोगों के ऊपर बहुत जल्दी असर करता है, तो लोग जल्दी उसको समझेंगे कि नहीं, हमें ऐसे लोगों के चक्कर में नहीं फंसना चाहिए। तो ये बात होती है, कोई भी हंसी मजाक के जरिए कोई भी चीज होगी तो हम पे बहुत जल्दी असर करेगी वो। नेक्स्ट है आशय स्पष्ट कीजिए, मतलब इस लाइन, इस वक्तव्य का क्या मतलब निकल रहा है ये बताना है। आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली हैं, अपना ही हाथ नहीं सूझता। तो ये वाली बात Torch Bechne Vale में कही थी कि बहुत जगह अंधेरा रहता है, तो आपको इस बात का मतलब बताना है। ये वाक्य हमारा पाठ में आया था। प्रस्तुत पंक्तियां सूरज छाप कंपनी Torch Bechne Vale के द्वारा कही गई है। वह अपनी Torch बेचने के लिए लोगों के मन में अंधेरे के प्रति डर उत्पन्न करता है। अंधेरी रातें इतनी काली होती हैं कि लोगों को अपना हाथ तक नहीं दिखाई देता। यही काली राती, अंधेरी रातों का भय लोगों को Torch खरीदने के लिए विवश कर देता है। तो अब क्या हुआ कि रातें इतनी काली, मतलब इतना अंधेरा है कि आदमी को अपना हाथ तक नहीं दिखाई देता। तो इसी अंधेरी रात का वो डर दिखाता है कि लोगों को जो है इस अंधेरे में डर लगता है, तो सूरज छाप Torch खरीदिए और इस अंधेरे से बच जाइए। इस तरीके से वो अपनी Torch बेच रहा होता है, ऐसी ऐसी बातों को कहकर। दूसरा है, प्रकाश बाहर नहीं है, उसे अंदर में खोजो, अंदर में बुझी उस ज्योति को जगा। तो अब ये दूसरा वक्तव्य किसने बोला था? उस भव्य पुरुष ने जो मंच पे बैठे प्रवचन दे रहा था। प्रस्तुत पंक्तियां आत्मा के अंधेरे को दूर करने वाली सिद्ध पुरुष के द्वारा कही गई। वह लोगों को अपने अंदर बसे अंधेरे को दूर करने के लिए आत्मा के प्रकाश को जगाने की सलाह देता है। वह संत का वेश धारण कर बड़ी-बड़ी बातें करके लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। मतलब उसने वेश धारण किया हुआ है, बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है कि अपने आत्मा के अंधेरे को दूर करिए, अंधकार आपके अंदर है, उसमें प्रकाश लाइए, ज्ञान डालिए। तो ये सब बातें वो बोल रहा था। थर्ड स्टेटमेंट है, धंधा वही करूंगा यानी Torch बेचूंगा, बस कंपनी बदल दूंगा। अब ये वक्तव्य किसने बोला था? उस दूसरे मित्र ने जो Torch बेचता था। यानी कि जब उसको ये पता चल गया कि उसका पहला दोस्त जो है वो किस तरीके से जो लोगों को डर दिखा के ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा रहा है, तो वो अपनी पेटी उठा के जाके नदी में फेंक देता है सूरज छाप वाली टॉर्च के। अब क्या करता है वो कि उस अब उसको वो लोगों को डर दिखाता है कि मतलब अब डर हम मैं दिखाऊंगा, टॉर्च बेचूंगा, लेकिन जो प्रवचन नामक टॉर्च बेचूंगा, लोगों को प्रवचन दूंगा, पैसे ऐंठूंगा, धंधा वही करूंगा, अंधेरे का डर दिखाऊंगा, मगर यहाँ आत्मा के अंधेरे का डर दिखाऊंगा। वहां टॉर्च बेचता था, यहाँ पे अपने प्रवचन बेचकर पैसे कमाऊंगा। तो क्या है, पहला दोस्त टॉर्च बेचने का काम करता था जिससे अधिक परिश्रम की आवश्यकता होती थी। अपने अपने दोस्त को आत्मा के अंधेरे को दूर करने का काम यानी साधु बनकर पैसे कमाते देखकर वह भी उसी काम को अपनाने का निश्चय करता है। उसे लगता है कि बिना मेहनत के भी बैठे बिठाए पैसे कमाए जा सकते हैं, इसलिए वह मेहनत यानी टॉर्च बेचने का काम छोड़कर साधु बनने का फैसला करता है। तो वो भी ये फैसला करता है और बस अपना टॉर्च का पूरी पेटी उठा के नदी में फेंक देता है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास में है, लेखक ने सूरज छाप टॉर्च की पेटी को नदी में क्यों फेंक दिया, क्या आप भी वही करते? तो नदी, उन्होंने ऐसा नदी में फेंकने की बात क्यों करी? उसने ये सोचा कि हम ये सारी चीजें अगर हम फेंक देंगे तभी, क्योंकि ये अगर मेरे पास रखी रहेंगी तो हम ये सारी चीजें नहीं कर पाएंगे, मतलब हम ये अपना जो धंधा है वो हम नहीं बदल पाएंगे। तो यहाँ पर क्या दिया आपको, अगर आप होते तो आपको भी क्या करना है, आप ये भी तर्क देके इस चीज को लिख सकते हैं। हाँ, मैं भी अगर टॉर्च बेचने वाले की जगह होता तो टॉर्च नदी में फेंक देता, क्योंकि इतनी मेहनत करने के बाद भी कम कमा पाता हूँ। वहीं दूसरी ओर भगवान का डर या अंधेरा दिखाकर लोगों को मूर्ख बना रहे हैं और बेहिसाब पैसे कमा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या था, मैं इतनी मेहनत करता हूँ, पैसे नहीं मिलते, और दूसरा क्या है, इतनी बस थोड़ी सी बातें तो बोलता है और उसको पैसे मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, टॉर्च बेचने वाले किस प्रकार की स्किल का प्रयोग करते हैं, क्या इसका स्किल इंडिया प्रोग्राम से कोई संबंध है? तो कैसी स्किल रख रहा था वो टॉर्च और इसका क्या स्किल इंडिया से कोई भी ताल्लुक है, तो ये आपको बताना है। क्या है, टॉर्च बेचने वाले लोगों को अपने उत्पाद की विशेषताओं के बारे में बताते हैं और उन्हें उन परिस्थितियों से अवगत कराते हैं जिनसे जिनसे बचने के लिए वह उन उत्पादों का उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या था कि जो है आपको बताता था तरह तरह का, भाई हम अपने प्रोडक्ट को क्या करते हैं, कोई भी व्यक्ति का प्रोडक्ट बेचेगा तो तरह तरह के चीज़ें बताएगा। आप ही चीज़ें, आप जैसे हम लोग तो एडवर्टाइजमेंट देखते हैं, आप कभी सड़क के किनारे कोई व्यक्ति कोई सामान बेच रहा है तो देखिए वो कितनी तरह तरह की बातें बना बना के चीज़ों को बेचता है। तो वही चीज़ यहाँ पर आपको बताई जा रही है कि उसके अंदर वो स्किल होती है चीज़ों को बनाने की, बातों को बनाने की, जिससे वो अपनी प्रोडक्ट्स की विशेषताएं बताता है और उनको बेचता है। फिर हाँ, स्किल इंडिया प्रोग्राम द्वारा लोग मार्केटिंग स्किल को बढ़ा सकते हैं और जिनके द्वार पर यह, जिनके द्वारा वह उत्पाद की बिक्री में तेजी आ सकती है। तो यहाँ पर स्किल इंडिया प्रोग्राम जो है उसमें तरह तरह के लोग आते हैं अपनी स्किल को उभारने के लिए, तो उसमें हम मार्केटिंग के जरिए स्किल को और ज्यादा उभार सकते हैं और अधिक से अधिक उत्पाद बेच सकते हैं, इससे हमारा बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो यहाँ पर जो है हमारे ये जो पार्ट के जो टेन क्वेश्चंस थे हमने कंप्लीट किए। तो इस क्वेश्चंस में हमने देखा कि किस कुछ क्वेश्चन हमें अपने आप भी करने थे और कुछ पार्ट पे आधारित थे। तो अपने द्वारा किए गए क्वेश्चंस भी हल किए हमने और पार्ट द्वारा भी किए। तो जो अपने द्वारा हल करने हैं कोशिश करिएगा उनमें आप कुछ लाइंस तो अपने आप से ही डालने की कोशिश करिएगा, तो इससे आपका राइटिंग स्किल इंप्रूव होगा। तो चैप्टर ही खत्म होता है। Thank you, bye.